ओम नमः शिवाय, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा, भोलेनाथ की असीम कृपा सब पर बनी रहे, ऐसी कामना अपने दिल से करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि सावन माह का जो है पावन महीना चल रहा है और इस महीने में जो है शिवरात्रि भी आने वाली है। आने वाली छः तारीख, छः और सात दोनों दिन जो है ये शिवरात्रि पड़ने वाली है। तो जो है दोस्तों अगर आप भी चाहते हो कि आपके जो है संबंध अच्छे नहीं बन रहे हैं, पति पत्नी में जो है मतभेद रहता है, या फिर संतान प्राप्ति आपको नहीं हो रही है, आपके शादी ब्याह नहीं हो रहे हैं, शादी के लिए हमने पहले भी वीडियो बना रखी है, आप उसको देख सकते हो। आज जो है, आज की जो वीडियो है दोस्तों वो शिवरात्रि को लेके है कि शिवरात्रि पे अगर आप जो है अपनी मनोकामना, कोई भी मनोकामना आपकी पूरी नहीं हो रही है तो उसको आप कैसे कर सकते हो। आपको बहुत ही अच्छे उपाय बता दिए जाएंगे, जिन उपायों को अगर आप करते हो तो आपकी हर तरह की समस्या, ज़िंदगी के अंदर कोई भी रुकावट आ रही है या आपकी कुंडली के अंदर किसी भी तरह के दोष उत्पन्न हो रहे हैं, वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों आशा करते हैं कि आप, आप सबको जो है ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पे अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र शक्तियाँ आपके परिवार का कल्याण करें, आपके परिवार को सुरक्षित रखें। शंकर भगवान की कृपा आपके घर पर और माता गौरी के साथ माँ अन्नपूर्णा की कृपा भी आपके घर पर बनी रहे, ऐसी कामना अपने आराध्य गुरुदेव के श्री चरणों से करता हूँ। क्योंकि शंकर भगवान हमारे आराध्य गुरुदेव हैं और आने वाली छः तारीख को सावन मास की शिवरात्रि है। इस शिवरात्रि पर सावन के अंदर शंकर भगवान बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि जो भगवान शंकर का जो शिवलिंग है वो निराकार रूप है। इस रूप की जो पूजा करने से आपको समस्त सुखों का वास होगा और जो भी घर में दुख, दरिद्र, ग्रह क्लेश, हर प्रकार की पीड़ा, हर प्रकार का जो घर के अंदर किसी भी प्रकार की रुकावट आती है, काम धंधे से या किसी के विवाहों में रुकावट आ रही है, या किसी की कुंडली में काल सर्प योग है, या कोई ऐसा व्यक्ति है जो बार बार बाबा की मान लो मेहंदीपुर जा रहा है और उनके संकट तेज धार है, जैसे कि कोई बेताल है, कोई पिचास है, या कोई भी ब्रह्म राक्षस है, या कोई ऐसा कार्य है, या कोई ऐसी चीज़ें भी हैं जो मान नहीं रही, या कोई जिन है, तो देखिए <clears throat> अगर भूतनाथ की सेवा करोगे, महादेव को ही भूतनाथ कहा जाता है और उन्हीं को ही महाकाल भी कहा जाता है और भूतों के, प्रेतों के सबके वो राजा हैं। उन्हीं की देन से ही जितने भी बेताल उत्पन्न हुए हैं, उन्हीं की देन से ही ब्रह्म राक्षस उत्पन्न हुए हैं, उन्हीं की देन से ही जितने भी संसार में राक्षस प्रजाति की चीजें हैं सब महादेव और माता काली का ही रूप है। तो उसी प्रकार से क्योंकि भगवान वो सारे मानते हैं, क्योंकि शंकर भगवान के माध्यम से ही राक्षसों की उत्पत्ति है, क्योंकि महादेव जो हैं राक्षसों के भी हैं और देवताओं के भी हैं।
मानते हैं वो सारे राक्षसों के लिए
तो उसी प्रकार से आने वाली 6 तारीख को, जो 6 अगस्त आ रहा है, उसमें आपको महादेव की पूजा याचना करनी है।
अगस्त,
किस तरीके से करनी है ये मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें आपको संकट की प्रक्रिया भी हो। हमने विवाह, अगर किसी व्यक्ति के विवाह में रुकावट आ रही है या किसी भी व्यक्ति का मान लो उसका मकान वगैरह नहीं बन रहा, तो उस पर भी हमने वीडियो बना रखी है, आप उनमें भी उन वीडियो को भी देख सकते हो गहराई से।
हाँ हाँ वो उसके लिए बना
और जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये समस्त सुखों के लिए है। मान लो आपके परिवार के अंदर जो भी किसी भी प्रकार का दुख है, दरिद्र है, या किसी भी प्रकार की पर संतान के अंदर कोई रोग है या आपकी संतान हटी है, तो समस्त दुखों का सार जो है महादेव पर ही हर चीज़ का अंत होता है।
संतान प्राप्ति के लिए
क्योंकि महादेव जैसे कि जन्म देता श्री ब्रह्मा जी और संहार करता महादेव, और विष्णु जो है वो इस संसार के पालन करता है। तो महादेव संहार करता है तो उन्हीं पर जाकर ही हर चीज का अंत होता है। अब अगर दुखों से परेशान हो चुके हो और कोई भी आपकी प्रार्थना स्वीकार नहीं हो रही, तो आप महादेव की शरण में जाइए, शंकर भगवान की शरण में जाइए, और शंकर भगवान के 11वें रुद्र अवतार ही श्री बालाजी महाराज हैं। तो मैं आप जो आपको बता रहा हूं कि अगर कोई व्यक्ति रोगी है, परेशान है, और शिवरात्रि को आपने, पहले मैं रोगी के बारे में बताता हूं, किस, किसी भी प्रकार का रोग हो, कोई भी परिवार के शारीरिक रोग है, शरीर में संकट बार बार नहीं मान रहा, तो महादेव तक अंत होता है हर चीज का।
शारीरिक हो जाए,
और महादेव के जितने भी ये सब, जितनी भी बीमारियां हैं सब महादेव, क्योंकि उनको एक योगी भी है, वो एक योगी भी है, योग की प्रक्रिया भी उन्हीं के माध्यम से चालू हुई है।
बीमारियां हैं,
तो उन योगी के श्री चरणों में जाकर अगर आप नतमस्तक होगे और कार्यक्रम करोगे तो आपके शरीर में कोई भी रोग और कोई भी दोष नहीं रहेगा। अब जिसके परिवार में संकट है, मान लो जिसके परिवार में संकट है, कोई करा कराई ऐसा लगता है कि आपके परिवार के ऊपर छोड़ दिया, कोई कष्ट ऐसा छोड़ दिया, तो उस व्यक्ति को इस शिवरात्रि किस प्रकार का कार्य करना चाहिए ये मैं आपको बताता हूं। आपको क्या करना है, आपको जैसे कि आ, कई व्यक्ति कहते हैं कि गुरुजी नाक पे कर देते हैं, तो कई बार क्या करें, कई बार खुजारी खारिश हो जाती है तो हो जाता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने क्या करना है, आटे आटे के पांच दीपक, पांच दीपक आपने आटे के लेने हैं। उस आटे के अंदर आपको जौ का आटा मिलाना है। आपने जो होते हैं, जौ का आटा आपने किसी से ये नहीं, ताजा जौ का आटा पिसवाना है आपने, शिवरात्रि पर ही ये कार्य करना है। उसके अंदर आपने कनक का आटा और जौ का आटा मिक्स कर कर और कच्चा दूध जिसमें थोड़ा सा गंगा जल मिक्स हो, तो आपने पंच दीपक तैयार करने हैं, छोटे छोटे पांच दीपक तैयार करने हैं और पांच दीपक तैयार करने हैं। और आपने जिस भी व्यक्ति के अंदर कोई गंदी चीज है, जैसे कि कोई पिशाच है, कोई बेताल है, या कोई खतरनाक प्रेत आत्माएं हैं, या कोई दुष्ट आत्माएं हैं, या कोई ऐसी चीज है जो बार बार हटाने से भी नहीं हट रही, तो उसने अपने ऊपर ऐसे लेकर और अपने ऊपर 21 बार 21 बार इस प्रकार से वारना है, क्लॉकवाइज वार कर शंकर भगवान पर जाना है। और उससे पहले गुलाब की इक्यावन पत्तियां, गुलाब की इक्यावन पत्तियां लेनी है और उस इक्यावन पत्तियां पत, जो पत्तियां होती हैं, देसी गुलाब होना चाहिए, उसमें थोड़े से अक्षत चावल चावल मिक्स करने हैं। एक लेप तैयार हो जाएगा गुलाबी कलर का, उसको थोड़ा सा आपने जो जल होगा कच्ची लस्सी के साथ, जो दूध के अंदर पानी मिलाकर आपने उसको मिला देना है। और इस प्रकार का कार्य करना है कि हे शंकर भगवान, मैं बहुत परेशान हो चुका हूं, ये दुष्ट आत्मा मेरे शरीर का मानो खाई जा रही है अंदर से, मुझे छोड़ नहीं रही, मैं बहुत तंग हूं और पता नहीं किस प्रकार से ये करा हुआ है, क्या किया हुआ है प्रभु मैं नहीं जानता। आज याद रखना, शिवरात्रि का जो समय होता है वो दो शक्तियों के मिलन का समय है। जो वो दो शक्ति कौन है? जो इस संसार की ब्रांड एम्बेसडर है। आप सोचो कि शंकर भगवान और माता गौरी, अगर इन दो शक्तियों का मिलन होता है तो, और जितनी भी करा कराई है इस संसार के अंदर, कहीं से भी कोई चीज छूटती है या कोई व्यक्ति कहीं से भी कोई चीज छोड़ता है तो इन दो शक्तियों के माध्यम से ही छोड़ता है। इस संसार में जो भी जितनी भी शक्तियां विद्वान हैं, जितनी भी शक्तियां चल रही हैं, वो सब इन दो शक्तियों की देन है, क्योंकि ये दो ही शक्ति इस संसार की मालिक है।
तो इन दो शक्तियों से आपने प्रार्थना करना है कि प्रभु ये समस्त शक्तियां आपके श्री चरणों में वास करती हैं। हे माँ, ये जितनी भी कोई माँ माँ मसानी के द्वारा की गई हो या कोई ऐसी चीज छोड़ी हो जो माता की चौकी के द्वारा छुटी हो या कोई ऐसी प्रेतात्मा जो हमारे शरीर पर लग गई हो, तो हे माँ आपकी इस चौकी के माध्यम से उसका निपटारा हो और उसे यहीं पर कैद कर लिया जाए। हे शंकर भगवान, मैं बहुत परेशान हूं और मैं इस चीज को नहीं जानता, ये मेरे शरीर को खाई जा रही है। और उस दिन ये काम करना है और व्रत रखना है। जिस भी व्यक्ति के शरीर पर इस प्रकार की चीज है उससे व्रत रखना है, व्रत रखना है। और रात्रि को, रात्रि के समय उसने क्या करना है, एक अखंड दीपक जलाना है। क्योंकि जो महादेव की पूजा का समय है, शिवरात्रि 6 तारीख को आपने सुबह का समय इस प्रकार की पूजा करनी है और रात्रि का जो समय है वो जागृत समय है। रात्रि को जागृत समय के अंदर आपने किस प्रकार करना है, एक अखंड दीपक जलाना है सुबह तक, देसी घी गाय का, गाय के देसी घी का। और उस समय आपने शंकर भगवान, अगर आप उस दिन याद रखना, अगर आपके घर में शादी हो, क्या आप सोते हो? नहीं सोते ना। तो अगर जिस दिन महादेव और माता पार्वती की मान लो विवाह हो रहा है, क्या उचित होता है? अब मुझे कहने की जरूरत नहीं है, मुझे कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आदमी जो है अपने ही स्वार्थ का है, भगवान की कृपा पानी है। आपको पता है चार पैर की पूजा भी होती है महादेव की, जिस दिन शिवरात्रि होती है उस दिन चार पैर की पूजा भी की जाती है। तो उसी प्रकार से आपने रात्रि को बैठकर पंचाक्षर मंत्र का जाप करना है। ओम। उस दौरान अगर आपको पेशी आती है तो आने दो। याद रखना, शंकर भगवान के जो जब गण आएंगे तो इस संकट, इस दुष्ट आत्माओं का विनाश वो हंड्रेड परसेंट करेंगे। अब कोई किस विधि से करेगा वो उसकी सोच है। जब आप इस प्रकार से जाप करोगे, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, पंचाक्षर मंत्र में समस्त शक्तियां छुपी हुई हैं। जब पंचाक्षर मंत्र का जाप करोगे तो आपने शंकर भगवान से प्रार्थना करनी है कि हे शंकर भगवान, ये मंत्र आपके द्वारा किलित है, कृपा कर कर आज की रात्रि मैं चाहता हूं कि आप प्रसन्न हो मुझसे और इस मंत्र को उत्कलन कर दीजिए, ताकि मेरे शरीर पर जो भी संकट रहता है वो सदगति प्राप्त कर सके, आपकी चरणों में आ सके, आपके श्री धाम में जा सके। तो मैं ये चाहता हूं आपके कैलाश धाम तक पहुंच सके।
मेरे शरीर के माध्यम से। देखो, मांगना किसके लिए? दूसरे के लिए। तो इस प्रकार का कार्य करना है। अब ये तो आपको मैंने बताया और संकट वालों के लिए, और जो दूसरे व्यक्ति है, जैसे किसी के विवाहों के अंदर अड़चने आ रही है, कोई मनोकामना करना चाहता है, किसी के पास धन की कमी है, धन की जरूरत पूर्ण नहीं हो रही, धन की लालसा पूर्ण नहीं हो रही, और मान लो कल के अंदर घर घर के अंदर दाने दाने को मोहताज हो रहे हो, और कई प्रकार ऐसी अड़चने आ रही है कि घर में दाना नहीं है, तो मैं उसको एक, एक बहुत अच्छा तरीके का एक ऐसा मैं उपाय बताऊंगा जो वो खुद उस उपाय को करेगा तो बहुत कुछ उसे प्राप्त होगा। आपने चंदन खरीदना है, सफेद सफेद चंदन मार्केट से, एक पत्थर खरीदना है जो पत्थर होता है जिसपे चंदन घिसा जाता है। गंगा जल आपके पास होना चाहिए। गंगा जल की कुछ बूंदें डालकर आपको थोड़े से अक्षत चावल उस पर रखकर आपको घिसने हैं। भैया ये घिसना स्टार्ट कर देना, तकरीबन दो ढाई तीन घंटे आपके लग जाएंगे। घिसकर वो लेप तैयार करना है आपने। लेप महादेव को स्नान करवाएंगे, श्री चरणों को धोएंगे चंदन के लेप से। तो चंदन का लेप आपने तैयार करना है। उस जब चंदन के लेप से आप जब घिसोगे तब कंटिन्यू, याद रखना, कंटिन्यू प्रयास किसी भी चीज पर किया जाता है वो फलीभूत जरूर होता है। कोई भी कंटिन्यू प्रयास हो, जब आप चंदन को घिसोगे तब ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय। शिव जटाधराय, शिव जटाधराय, हर हर भोले नमः शिवाय, जटाधराय शिव जटाधराय, हर हर भोले नमः शिवाय। बोलो ना, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय। इस प्रकार से आप कंटिन्यू जाप करते रहो और मगन हो जाओ, मगन हो जाओ प्रभु के चरणों में।
घिसते रहो।
जैसे हल्दी लगाते ना दूल्हे को, लगाते ना हल्दी, ऐसे माता को भी हल्दी लगती है। आपने चंदन लगाना है, सफेद चंदन लगाना है प्रभु को मगन होकर, हे प्रभु कृपा कीजिए प्रभु, आपके पास क्या हूं, आपका दास आपके श्री चरणों में आया है।
बस तो।
आपसे, आपकी ही, मैं तो आपकी ही संतान हूं, मेरी क्या औकात। क्योंकि देखो आपकी औकात किसी चीज में नहीं है। पहले तो अपनी औकात चेक कर लेना, क्या पैदा आप होए किसके घर में होए, ब्राह्मण के घर में होए, गुप्ता के घर में होए, या किसी मान लो किसी भी जाति के घर में होए, इसमें आपका अधिकार नहीं था। दूसरा, आपका नाम सुरेश कुमार है या राहुल शर्मा है, इसमें रखने में भी आपका अधिकार नहीं है। आप कब पैदा होए, कितने बज के मिनट पे होए, ये भी अधिकार नहीं है। तो आपकी मृत्यु कब होएगी उसमें भी अधिकार नहीं है। तो है किसमें? तो सिर्फ मांगने में अधिकार है कि मांगिए, जिस प्रेम से मांगोगे प्रभु उतने प्रेम से आशीर्वाद देंगे आपको, आपके समस्त दुखों का नाश करेंगे।
देंगे।
अब किसी के पास अन्न नहीं है, माँ अन्नकुन अन्नकूट जो भंडार है वो किसके पास है?
अन्नपूर्णा के।
अन्नपूर्णा माँ कौन है? माता गौरी तो है, माता गौरी तो है जिनके पास अन्नों का भंडार है।
और रिद्धि सिद्धि के दाता गणेश जी हैं।
है? अब शिव परिवार, देखो कितनी बड़ी बात करी इन्होंने, शिव परिवार, गणपति भैया, कुबेर के खजाने सब उन्हीं के पास है। रिद्धि सिद्धियां, शुभ लाभ उनके पुत्र हैं, हैं तो क्या चाहिए? कार्तिकेय भैया तो साउथ साइड में पूजे जाते हैं, हैं तो शेषनाग बताओ, गले में शेषनाग जिनके हैं, हैं और साथ में नंदी भैया है भैया।
शेषनाग।
तो ये कहो कि महादेव पर है क्या नहीं, समस्त परिवार ही वहीं पर छुपा है, समस्त राज भी वहीं पर छुपा है। महादेव ही नहीं तो मंत्रों को किला है, तो वहीं पर सब खुलेगा। तो भैया महादेव की पूजा कीजिए। इस प्रकार आपने लेप तैयार कर कर शंकर भगवान पर जाइए और उनके उनको उसी लेप से,
नहीं तो वो लोग भी दीपक लगाएंगे आटे का।
हाँ दीपक, आटे का दीपक वो भी लगाएंगे, आटे का दीपक तो वो भी लगाएंगे, और वहां पर जाकर आप भांग धतूरा सब कुछ आप लेकर जाए, लेकिन विशेष तौर पर जो लेप तैयार किया है वो मैंने आपको ये बताया है।
हाँ वही मैं पूछ रहा हूँ फूल जो भी है। हाँ ये वाला।
ये लेप आपने लगाना, पूरा चंदन घिस दो, ओम नमः शिवाय कर कर चंदन सिद्ध हो जाएगा।
<laughs>
प्रभु के स्मरण कर, देखो जहां प्रभु का गान होता है वहां उनके गणों का काम होता है। जिस चंदन को घिसते हुए प्रभु का स्मरण करोगे वहां गण आएंगे ही आएंगे, क्योंकि जहां चलेगा ना ओम नमः शिवाय, कितना मधुर है। गुरुदेव के बारे में मान लो भजन करना कितना आनंद आता है, क्योंकि महादेव ही तो है भूतनाथ। तो इसलिए बोलिए, बोलो शंकर भगवान की।
की जय हो।
तो वीडियो आपको कैसी लगी है आप कमेंट बॉक्स में बताना। अगर किसी और चीज़ को आपको समझ नहीं आता तो आप लिख सकते हो और व्हाट्सअप कर सकते हो।
व्हाट्सअप कर सकते हो।
कल हमने पूछा था कि माता गौरी के माता पार्व गौरी मा, माता पार्वती ही है, तो उनके बताइए पिताजी का नाम तो लोगों ने बताया था, कईयों ने दक्ष बताया था, तो हिमाचल है।
पिता पार्वती, माँ पार्वती, पिताजी का क्या नाम है? हिमाचल। दक्ष बताया हिमाचल।
और हमने पूछा था कि माता का नाम क्या है उनकी, तो माता का नाम मैना है। तो उसी में आपको बता दिया कि इस प्रकार से आप कीजिए और इस प्रकार की पूजा का फल आप प्राप्त कीजिए। और आज का जो क्वेश्चन है, आज का जो क्वेश्चन है मैं आपको पूछता हूं कि दुर्गा सप्तमी के किसने लिखी थी?
का सवाल।
दुर्गा सप्तमी किसने लिखी है?
किसने? <laughs>
ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। किसी का देख के मत बताना, अपने हृदय में सच्चाई से बताना, तो उसके बाद मजा है।
नहीं पता है तो नहीं लिख देना।
नहीं तो पूछ पूछ लेना गुरुजी हमें नहीं पता, अगली वीडियो में हम बता देंगे। जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।